सर, हम टिपल सॉफ्टवेयर में न्यू आइटम की एंट्री कैसे करते हैं?
टिपल में आइटम एंट्री करने का दो तरीका है। एक, हम लोग एक एक करके आइटम एंट्री कर सकते हैं और दूसरा, बहुत सारा आइटम हम लोग एक्सेल से इंपोर्ट कर सकते हैं। ठीक है, अभी हम लोग देखते हैं एक एक करके हम आइटम को कैसे एंट्री किया जा सकता है। तो एक एक करके आइटम एंट्री करने के लिए हमारे पास दो ऑप्शन है। एक है इन्वेंट्री में न्यू आइटम, ठीक है, और दूसरा है मेन मेनू में। मेन मेनू को हम लोग कैसे हैंडल करते हैं, इसको कीबोर्ड से हैंडल करते हैं। इन्वेंट्री में गया न्यू आइटम और यहाँ पे एंटर प्रेस करके हम लोग आइटम को एंट्री कर सकते हैं। मैं यहाँ पे एंटर प्रेस कर रहा हूँ और ये वाला विंडो खुला। ये जो विंडो है यहीं पे हम लोग आइटम को एंट्री करते हैं। ठीक है, ये वाला विंडो पे बहुत सारा ऑप्शन दिख रहा है तुमको। तो पहला है कोड। ये जो कोड है ना, यहाँ पे हम लोग आइटम के ऊपर जो प्रिंटेड बारकोड है वो डालते हैं। ठीक है, मैं एक बारकोड डाल देता हूँ, फिर मैं एंटर प्रेस करता हूँ। अच्छा, अगर बारकोड हमारे पास नहीं है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको काट के, काट दिया मैंने, सिंपली एंटर प्रेस कर सकते हैं। अगर एंटर प्रेस करते हैं तो क्या होगा, एक नंबर जनरेट हो जाएगा। ठीक है,
सर, ये क्वेश्चन है कि यदि हमने बारकोड नहीं डाला और सिस्टम ने जो ऑटोमेटिक नंबर जनरेट किया है, क्या तब हमारा बारकोड इसके अंदर काम करेगा?
अगर हमने यहाँ पे बारकोड नहीं डाल के अगर जो सिस्टम का जो जनरेटेड नंबर है उसी को रखते हैं तो बारकोड स्कैनर काम नहीं करेगा। बारकोड स्कैनर को काम करवाने के लिए हमें क्या डालना पड़ेगा, यहाँ पे जो बारकोड है बारकोड स्कैनर से स्कैन करके सेल करने के लिए हमें जो प्रोडक्ट के ऊपर जो कोड दिया हुआ होता है उसी कोड को यहाँ पे डालना पड़ेगा। मैं ये कोड डाल दे रहा हूँ, फिर एंटर प्रेस करता हूँ। एंटर प्रेस करते ही मेरा कर्सर आया है शॉर्ट नेम पे। शॉर्ट नेम पे मैं कुछ भी डाल सकता हूँ। सपोज मैंने डाल दिया आई बी, यहाँ पे फिर एंटर प्रेस किया। एंटर प्रेस करते ही मेरा कर्सर आया आइटम नेम पे। यहाँ पे मैं आइटम का फुल नेम टाइप करता हूँ। आइटम का नाम टाइप कर दिया, फिर मैं एंटर प्रेस करता हूँ। एंटर प्रेस करते ही मेरा कर्सर आया है पैकिंग। पैकिंग और साइज, मतलब ये जो प्रोडक्ट मैं डाल रहा हूँ ये कितने एम एल का है वो डालना है। सपोज मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ 750 एम एल का है। फिर एंटर प्रेस करता हूँ। एंटर प्रेस करते ही मेरा कर्सर आया ये वाला फील्ड में। अभी यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, one case contains how many bottles. तो ये जो इंपीरियल ब्लू है इसका 750 वाला जो बोतल है उसका एक केस में कितना बोतल होते हैं तो वो डालना होता है हमारे। सपोज इन दिस केस हमारा होते हैं 12 बॉटल्स, तो हमें यहाँ पे 12 डालना है। फिर मैं एंटर प्रेस करता हूँ। एंटर प्रेस करते ही मेरा मुझे सिलेक्ट करने बोल रहे हैं ये कौन से ग्रुप में आते हैं, कौन से कैटेगरी में आते हैं। ये आएगा सपोज लग्जरी। फिर मैं एंटर प्रेस करता हूँ। एंटर प्रेस करते ही मेरा ग्रुप जो है वो ऑटोमेटिकली सिलेक्ट हो गया।
लग्जरी ग्रुप जो है ये किस पे आता है, ये I M F L में आएगा। फिर मैं एंटर प्रेस करता हूँ। एंटर प्रेस करते ही मेरा कर्सर आया व्हिस्की में, ये टाइप में। तो टाइप को अलग अलग टाइप में से मैं व्हिस्की सिलेक्ट कर रहा हूँ, ये क्योंकि ये व्हिस्की है। फिर मैं एंटर प्रेस करता हूँ, बी एल और L P L automatically calculate हो गया। एंटर एंटर प्रेस करता हूँ और अभी कर्सर आया मेरा सेव पे। अभी मैं यहाँ पे एंटर प्रेस करता हूँ। एंटर प्रेस करते ही एक दूसरा विंडो खुल गया। अच्छा, यहाँ पे हमें डालना होता है प्राइस। पहले हमें इसमें डालना होता है एम आर पी में, मैं डाल देता हूँ M R P पर बॉटल्स। सपोज़ ये हो गया मेरा फोर हंड्रेड रुपीज़ का पर बोतल। इसमें डालना होता है पर बोतल। फिर आया परचेज प्राइस में। परचेज प्राइस में हमें डालना होता है पर कैश कितना प्राइस है। परचेज प्राइस में हमें डालना पड़ता है पर कैश, उसका purchase rate inclusive of tax, सारा टैक्स लगा करके जितना जो प्राइस होता है वो प्राइस हमें डालना होता है। इसको मैं अभी छोड़ देता हूँ। सपोज मैं इससे परचेज करता हूँ फोर थाउजेंड रुपीज़ में, मेरा जितना सारा टैक्स है सारा टैक्स लगा करके। और यहाँ पे आया सेल प्राइस। सेल प्राइस भी हमें डालना होता है पार कैश के हिसाब से। अगर पार कैश के हिसाब से हमें कैलकुलेट नहीं करना है तो सिंपली इसको मैं ब्लैंक करके मैं एंटर प्रेस करता हूँ तो ये ऑटोमेटिकली कैलकुलेशन ले लेगा कि मेरा सेल प्राइस कितना है। फिर हमें यहाँ पे डालना होता है वेट कितना होता है उसका अमाउंट, फिर एक्साइज ड्यूटी और ट्रांसपोर्ट फीस, ये अभी मैं स्किप कर रहा हूँ। और फिर एंटर एंटर प्रेस करके मैं इसे सेव कर देता हूँ। सेव करते ही ये मेरा पुराना जो विंडो है वो वाला विंडो पे मेरा रिटर्न आ जाएगा। इसका मतलब ये डेटा सेव हो गया है। ठीक है, इसको मैं एस्केप करता हूँ और अभी मैं देखता हूँ कि ये जो आइटम हमने अभी एंट्री किया वो लिस्टेड हुआ या नहीं। उसे देखने के लिए हम जाते हैं इन्वेंट्री, व्यू ऑल आइटम्स। यहाँ पे मैं इसको सर्च करता हूँ इम्पेरियल ब्लू और ये मेरा आइटम लिस्ट में आ गया। ठीक है।
Okay sir, thanks for watching this video and please subscribe our channel.